सीरिय लोडने की आशा भई यहाँ पे सचिन और साहिली की शादी कपकी हो गई लेकिन फाइनली मुकमल आज जाकर हुई ऐसा लग रहा है क्योंकि दोनों एक दूसरे की प्रेजन्स में एक दूसरे की यादों में खुश हो रहे हैं यही तो हम भी देखना चाहते हैं एक प्यॉर लव स्टोरी आज की सुबर साहिली की जिन्दगी में एक नई किरन लेकर आई है सचिन को देख देखकर वो मन ही मन खुश हो रही है उसे आज खुद पर गुरूर आ रहा है कभी खुद को देखती कभी आईने में वो खुद को निहारती कभी मांग में सिंदूर लगाती तो कभी इस सचिन को बस प्यार से देखती ही जाती आखिर सायली इतने खुश क्यों है अब पती-पत्नी तो ये दोनों थे ही लेकिन आज इन दोनों के बीच पती-पत्नी वाला रिष्टा भी कायम हो गया है जी हाँ सचिन और सायली अब एक हो गए हैं वो इतने खुश है लेकिन ये खुशी किसी से जाहिर नहीं कर सकती है सचिन तो अभी तक सायली के साथ ही खोया हुआ है लेकिन भई सायली तो घर की बहुरानी है ना आज का दिन उसके लिए एक यादगार दिन बन जाएगा सचिन और सायली आर इन लव नाओ जिस चीज काम सब इंतजार कर रहे थे कि अब सचिन और सायली के बीच वो फाइट खतम होगी सवेरे सवेरे घर वालों को वो चाय पिला रही है उसके चेहरे की खुशी देखकर बाबा भी खुश है चलो इतने दिनों से फैंस चार है थे के सायली और सचिन कब एक होंगे फैंस के लिए भी ये सर्प्राइज है क्योंकि अभी एक एपिसोड पहले ही तो कितने खरी खोटी सुनाई थी सायली ने सचिन को लगता है उसका असर कि कुछ इस कदर हुआ के दोनों ही प्यार में बह गए सायली भी चाय बना रही है शक्कर ज़दा डाल रही है ठीक है कोई बात नहीं काकु सुना रही है ठीक है कोई बात नहीं स्माइल कर रही है सचिन भी टक इन करके शर्ट वर जा रहा है काम के लिए अस इप इस गोई तो बाबा भी देखे है रान की सच्चिन को क्या हो गया शर्ट अवर पैंड के अंदर टकन करके प्रॉपर इधर तक शर्ट पहना है उसने तो I think when they are in love, they are doing anything and everything I see चल ये हम तो यही कहेंगे कि किसी सीरल में तो कुछ अच्छा हुआ वरना तो आजकल हर love story, triangle love story बन कर ही रह जा रही है रिष्टा जुड़ता नहीं है कि तूटने की कगार पर पहले ही आ जाता है ABP News Report आपको रखे आगे